हम टेस्टी doi maach बनाएंगे। बहुत ही आसान है इसे बनाना और ये खाने में बहुत टेस्टी है, चावल के साथ बहुत अच्छा लगता है। विंटर्स में गरम-गरम चावल के साथ doi maach सर्व कीजिए, बहुत टेस्टी लगेगा। इस रेसिपी को पूरा देखिएगा स्किप किए बिना। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
रहू मछली को हमने अच्छे से धो लिया है।
रहू मछली को हम हल्दी और नमक से मैरिनेट कर देंगे। अब हम इसके ऊपर पर्याप्त मात्रा में हल्दी डाल रहे हैं और नमक भी डाल दीजिए स्वाद अनुसार। नमक भी थोड़ा सा ज़्यादा ही लगेगा। हाथ से मसल के मैरिनेट कर लीजिए। ऐसे करके हम सारे मछलियों को मैरिनेट कर लेंगे।
हमने एक प्याज को रफली चॉप कर लिया है और हमने एक इंच अदरक ले लिया है, उसे भी हमने मोटा-मोटा काट लिया है और एक हरी मिर्ची भी हमने ले लिया है। हरी मिर्च आप अपने स्वाद के हिसाब से, अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इस सभी चीज़ों का पेस्ट बना लेंगे।
हमने फ्राई पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हम इसमें सरसों का तेल डाल देंगे जैसे ही फ्राई पैन गर्म हो जाएगा। हमने फ्राई पैन में सरसों का तेल डाल दिया है। अब हम इसमें जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें मछलियों को तल लेंगे। एक एक करके हमने चार मछलियां फ्राई पैन में डाल दी हैं। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। जब तक फिश फ्राई हो रहा है तब तक हमने प्याज, अदरक और हरी मिर्च का फाइन पेस्ट बना लिया है। फिश फ्राई हो गए हैं, अब हम इन्हें निकाल रहे हैं। ऐसे करके हम सारे मछलियों को फ्राई कर लेंगे। दोनों तरफ से पलट पलट के फ्राई कर लीजिए। हमने एक कटोरी में दही ले लिया है। अब हम इसे अच्छे से फेंट लेंगे। इस तरह से हमने सारे फिश को फ्राई कर लिया है और अब हम इन्हें निकाल लेंगे। अब हम इसमें छोटी इलायची, तेज पत्ता, दालचीनी डाल रहे हैं। तेज पत्ता, छोटी इलायची और दालचीनी को हम थोड़ा सा खुशबू आने तक थोड़ा सा पका लेंगे। आधा चम्मच चीनी हम इसमें डाल देंगे।
अब हम इसमें प्याज डाल रहे हैं। प्याज, अदरक और हरी मिर्च का जो पेस्ट हमने बनाया था वो हम इसमें डाल रहे हैं। और हमने इसमें चीनी इसलिए डाला है ताकि प्याज जल्दी से ब्राउन हो जाए, प्याज जल्दी से गोल्डन ब्राउन हो जाए, जल्दी से पक जाए। इससे कुकिंग प्रोसेस बहुत फास्ट हो जाता है और प्याज का भी बहुत अच्छा सा एक गोल्डन ब्राउन सा कलर आ जाता है। अब हम प्याज को फ्राई कर लेंगे। प्याज, अदरक और हरी मिर्च के पेस्ट को अब हम फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें सूखे मसाले डाल रहे हैं। सबसे पहले हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है। हल्दी पाउडर अपने हिसाब से डाल दीजिए। अगर आप चाहें तो हल्दी पाउडर को स्किप भी कर सकते हैं। दोई माच में जनरली हल्दी पाउडर नहीं डालते हैं, लेकिन हम डाल रहे हैं क्योंकि हल्दी एक डिसइंफेक्टेंट है। आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर। इन सभी मसालों को हम मिक्स कर लेंगे और इन्हें भी हम प्याज के साथ पका लेंगे। जब मसालों से तेल बाहर आ जाए इसका मतलब मसाला फ्राई हो गया है। मसाले में हमने थोड़ा सा पानी डाला है ताकि मसाला जल ना जाए और इसे अब हम भूनते रहेंगे। अभी हम इस मसाले में दही जिसे हमने फेंट के रखा था वो हम इसमें डाल देंगे और इसे भी हम मसाले के साथ मिक्स करके पका लेंगे। हमें एकदम गाढ़ी दही लेनी है, दही का पानी हम नहीं ले रहे हैं। दही डालकर हम इसे बिल्कुल स्लो फ्लेम में पकाएंगे, एकदम स्लो आंच में हम इसे पकाएंगे ताकि दही ना फटे। और दही को हमने बहुत अच्छे से फेंट लिया है ताकि दही ना फटे। और इसमें हमने नमक अभी नहीं डाला है, नमक हम बाद में डालेंगे। अगर हम नमक अभी डाल दें तो दही पानी छोड़ देगा। करी उबल रही है तो अब हम इसमें नमक डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए। नमक को भी करी में मिक्स कर लीजिए। अब हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और एक चम्मच घी डाल देंगे। मिला लीजिए। ग्रेवी ने तेल छोड़ दिया है और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। अब हम इसमें मछली को डाल देंगे।
हमने ग्रेवी में मछली को डाल दिया है। मछली के साथ हम पाँच मिनट तक पका लेंगे। हमने इसमें एक हरी मिर्च भी डाल दिया है। दही मछली बनकर तैयार है। अब हम इसे सर्व कर देंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो ज़रूर इस रेसिपी को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। अब हम गैस को स्विच ऑफ कर देंगे और अब हम इसे सर्व कर देंगे।
Doi Maach बनके तैयार है। इसे आप गरम-गरम चावल के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही यम्मी और टेस्टी होगा। ऐसी और भी रेसिपीज़ देखने के लिए अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल में मैं हर टाइप की रेसिपी शेयर करती हूँ, hundred percent vegetarian, non vegetarian, sweet dishes, nutritious recipes, सब टाइप की रेसिपीज़ मैं शेयर करती हूँ। इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल नोटिफिकेशंस पे सिलेक्ट कर लीजिए ताकि मेरी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। जैसे ही मैं वीडियो डालूंगी आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इस वीडियो को लाइक और शेयर प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा, उससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। और मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए ज़रूर इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for your time. Thanks for watching.